हम इस वक्त हैं कठुआ के पहाड़ी क्षेत्र बिलावर में, जहां पर पिछले कल एक घटना में एक युवक की जान चली गई थी, लेकिन उसके बाद इस पूरे मामले को सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश की गई है। हम उसी स्थान पे हैं जहां पर जहां का सी सी टी वी फुटेज जो है वायरल हुआ है। मैं इसी से कहूंगा कि वो चित्र दिखाएं सी सी टी वी के, जहां पर सी सी टी वी लगा है। यहाँ का जो चित्र है जो वायरल हुए थे सोशल मीडिया पर, यही वो जगह है सामने जहां पर ये पूरी घटना हुई थी, यहाँ पर स्टैबिंग हुई थी, जिसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि उस लड़का को गंभीर रूप से घायल हो गया था। उसको यहाँ से एस डी एच बिलावर से जी एम सी जम्मू रेफर किया गया था, लेकिन वो जख्मों के ताब ना सहते हुए वहां पे उसने दम तोड़ दिया था। लेकिन जिसके बाद इस मामले को सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश की जा रही है, दो समुदायों को आमने सामने लाके लाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन यहाँ की जो जमीनी हकीकत है वो कुछ और है। यहाँ के लोगों से जानते हैं कि क्या वो पूरा मामला है और ये किस मामले को लेकर ये पूरे। मोहम्मद जी बताएंगे, ये कल कोई यहाँ पे एक मामला हुआ है, ये पूरा मामला है क्या है?
ये मामला ऐसे है कि कुछ बच्चे कुछ कॉलेज में पढ़ते हैं, उनका शायद आपस में होगा, जैसे होता है आमतौर पर, कोई मामूली से झगड़ा था या क्या था उसमें। तो वो लड़के पहले आए, उस एक लड़के को, वो डोडे का है वो लड़का, यहाँ पर शायद बी एड कर रहा है या क्या कर रहा है, कॉलेज में पढ़ रहा है वो इधर, ये जो प्राइवेट कॉलेज है यहाँ पर। तो उसको उनका आपस में कुछ होगा झगड़ा, तो वो आपस में लड़ाई झगड़ा करते करते वो यहाँ पर पहुँचे इसकी दुकान में। ये जो बेचारा डेथ इसकी लड़की की हुई है, इसकी दुकान पर हुई है।
मोहम्मद जी आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये विवाद था क्या पूरा, क्या उनकी वो आपसी रंजिश थी या क्या था विवाद, ये किस विवाद पे इनका जो इतना झगड़ा हुआ है?
ज़ाहिर तौर आम आदमी को नहीं पता ये कि झगड़ा क्या था। हमें लगता है कि स्टूडेंट्स और स्टूडेंट्स का जो माइनर होते हैं डे टू डे लाइफ में, तो लगता है मुझे ऐसा ही कुछ।
ये कहीं ना कहीं इसको एक कॉम्युनल रंग देने की कोशिश की जा रही है कि एक समुदाय के लोगों ने दूसरे समुदाय के लोगों पे हमला किया, कुछ ऐसा है यहाँ पे?
नहीं, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है।
नहीं नहीं
यहाँ पर मैं सीनियर सिटीज़न के मैं यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल आदमी के तौर पर मैं कह रहा हूँ, यहाँ पर यहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं है, बिल्कुल यहाँ पर नहीं। और मेरा ये भी, मैं सुबह सुबह से आया हूँ मैं यहाँ पर, मेरा भी यही प्रयास रहा है कि इसको ये ना हवा देनी है और ना इस एंगल से हम देखना है। और यहाँ के लोग बड़े संजीदा हैं, सेंसिबल हैं, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर कॉमनल वाली तो बात ही नहीं है। यहाँ पर यहाँ पर है क्राइम, क्राइम जिसने किया है he should be punished, उसको सज़ा होनी चाहिए। बाकी कोई भी किए मेरे नोट्स में ऐसी नहीं बात है और ना ये लोग हैं ऐसे, ऐसी कोई बात नहीं, उसको अदरवाइज देने का मतलब ही नहीं है।
आप जी सर, आपका नाम?
मेरा नाम तालिब हुसैन रज़ा।
तालिब जी, आप बताएंगे कि ये मामला जो हुआ है ये पूरा, ये क्या मामला था और ये जो जिसको एक कॉम्युनल रंग देने की कोशिश की जा रही है, क्या कुछ ऐसा है यहाँ पे?
बिल्कुल सर, ऐसा कुछ नहीं है। बात यूँ है कि जो लड़के थे, एक लड़का डोडा का जो है और एक लड़का जो यहाँ का जो है, ये दोनों, एक लड़का तो मेडिकल में है शायद, दूसरा जो है डोडा का लड़का जो वो कॉलेज में पढ़ता है।
तो बात जो सामने आ रही तो वो ये आ रही है कि जो ये लड़का है, जय का जो लड़का है, इसने पाँच सौ रुपया देना था उस डोडा वाले लड़के का। तो जो डोडा डोडा वाला लड़का है उसने अपना पाँच सौ रुपया मांगा, तो उसने बोला कि मैं आपका पाँच सौ रुपया दे दूँगा, लेकिन पहले ये है कि आपने मेरी कुछ बातें आगे आगे पीछे बताई हैं, तो पहले मैं उन बातें आपको पूछूंगा क्यों की आपने। तो इसी मामले को लेकर उनको कल दिन में दो बार लड़ाई हुई है। दो बार जब लड़ाई हुई, एक बार पहले हुई तो थाने में फ़ोन कर दिया गया, पुलिस वाले वहाँ पर आए, उन्होंने क्या किया कि आबिद को उठाया, जो डोडा का लड़का था, उसको उठा के थोड़ा आगे तक ले गए, आगे तो वहाँ ले गए, वहाँ से वापस फिर ला के उसी की दुकान के सामने उस आबिद को छोड़ दिया। सर बात यह कि अब उनको पता था कि ये दोनों के बीच में लड़ाई हो रही है, तो पुलिस वालों उनको ये करना चाहिए था कि दोनों को लेके अपने पास रखना चाहिए, उन दोनों का यानी कि एकता करके उनको वहाँ से भेज देना चाहिए था। तो फिर जब पुलिस वालों ने अभी यहाँ नसरी है वो क्लास ही नहीं की, तो तब तक इनकी लड़ाई दोबारा शुरू हो गई। जब इन दोनों की शुरू हुई तो वो गाड़ी जो पुलिस वाले जब गए तो एक गाड़ी उन लड़कों ने एक इधर लगा ली, एक इधर लगा ली, ठीक है। जब लड़ाई शुरू हुई तो वो लड़के दोनों जो है गाड़ी लेकर आए, उन्होंने तेज़ी में गाड़ी लाई, वहाँ लगा दी। लगाने के बाद वो जो आबिद जो डोडा का था वहाँ खड़ा था, आते ही उसको मारना शुरू कर लिया। जब इन्होंने उसको मारना शुरू कर लिया, उसके बाद लियाकत उनको बचाने गया, जिस लड़का भी जो, जो मर गया बेचारा, डेथ हुई इनकी, वो बचाने गया, उसने बचाया। लेकिन दूसरा जो लड़का था, जई का जो लड़का था, उसने क्या डंडा हाथ में लिया और उसको मारा, और लेडीज़ लेडीज़ को भी मारा, यानी कि उनकी बाजू जो है तोड़ दी गई। उस लड़के को डंडा सर पे मारा, लेकिन उसने हाथ ऐसे रखा, अपना सर बचाया। बचाने के बाद उसने छुरा जो है अपने जेब में रखा था, वो निकालते ही चाकू उसको मार दिया। बस फिर रात को यहाँ पर रहे थोड़ी देर, घर वालों को पता नहीं चला कि शायद उन्होंने मुक्का मारा तो इसलिए हुआ, बेहोश हो गए। फिर जब देखा उन्होंने कि फिर उसके बाद ऐसा हो गया, फिर उनको यहाँ से बिलावर किया, बिलावर से उन्हें जम्मू कर दिया था। उसके बाद आज जो है ये हो गया।
लियाकत के साथ कोई बातचीत थी जिन लोगों ने उस पर हमला किया है?
नहीं, लियाकत तक जहाँ तक हमें समझ में आ रही है, जब उसकी बात जो आ रही है, लियाकत जो है पूरे इस मोहल्ले से पूछ सकते हैं आप, शरीफ लड़का है, किसी से झगड़ा नहीं, किसी से कोई फसाद नहीं, लेकिन सिर्फ वो इंसानियत की वजह से उन लड़कों को दोनों को छुड़ाने जा रहा था। वो ये कह रहा था कि लड़ाई मत करो, आओ बैठ के बात करते हैं, क्या वजह है क्या नहीं, बस सिर्फ।
फिर से आप फिर से आपसे जानना चाहूंगा, जिस तरह से इस पूरे मामले को कानूनी रंग देने की कोशिश की जा रही है, दो समुदाय के बीच का मनाया जा रहा है, क्या कुछ ऐसा है?
नहीं सर, नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, ये इंसानियत है। अगर बाई चांस आज लियाकत को जैसे छुरा मार दिया, अगर ऐसे उस लड़के जय के लड़के को मार दिया गया था हाँ। तब क्या होता? या आबिद डोडा वाला जो लड़का है उसको अगर मार दिया गया तो तब क्या होता? तभी तो हम रोड पे आते, तभी तो हम ये कहते भाई क्यों मार किसी से मिला उधर कैसे, क्यों क्या हर किसी को अपनी लाइफ के बारे में होता है। आबिद डोडा से पढ़ने आया, उसने भी अपनी लाइफ के बारे में कुछ सोचा था। वो जो लड़का मेडिकल में, उसने भी सोचा होगा कि मैं डॉक्टरी दुकान कर रहा हूँ, मैं कमाऊँगा, कुछ भी करूँगा। फिर उसके बाद जो लियाकत था, इसने तो अपनी लाइफ के बारे में सोचा था। ये इंसानियत है, यहाँ पर कोई ऐसा कुछ नहीं है, हम किसी दूसरे के बारे में नहीं कह रहे हैं कि हम उन पर जा रहे हैं, यानी ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ इंसानियत के ज़रिए से, ऐसा नहीं होना चाहिए।
कुछ लोग हैं जो बाहर से आकर यहाँ पर एक माहौल बना रहे हैं कि दो समुदाय में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है कठुआ में।
उन लोगों के आपका क्या मैसेज रहेगा?
बिल्कुल, मैं उनसे क्या, मैं अपने जो है यहाँ पर मैं इनसे ये कहता हूँ कि इंसानियत बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरी बात मैं ये कहूँगा, अगर किसी हिंदू भाई के साथ कुछ होता है, हिंदू भाई जब रोड पर चढ़ते हैं तो मुस्लिम जो बड़े बड़े लीडर कुर्सियों के लिए रोते हैं, वो कहते हैं कि नहीं ये ऐसा कर रहे हैं। जब मुस्लिम किसी बच्चे के साथ किसी के साथ बलात्कार होता है, हम रोड पर आते हैं तो वो कहते हैं कि ये मुस्लिम जो है हम पर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, हर इंसान इंसानियत को चाहता है।
इनसे बात की है, अपने ये अपने रिटायर्ड टीचर लेक्चरर हैं, इन्होंने भी पूरे तरीके से अपने जो लोग थे उनको अच्छे तरीके से समझाया, मैंने भी समझाया।
आप वीडियो शूट करना है।
अगर ऐसा होगा हम किसी उनकी सपोर्ट में नहीं कर रहे, जिसने गलत किया है वो किया है, वो तो आपस का उनका मसला है, क्या है पाँच सौ रुपये का है, वो तो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन है, वो पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी कि पाँच सौ का मसला है या कोई और कोई मसला है, वो तो बाद की बात है।
या कोई और मसला है।
लेकिन जो ये बात जरूर है कि बेचारा जो मुठभेड़ में मारा गया है वो वो बिल्कुल निर्दोष था।
कहीं ना कहीं देखा गया कि ये पूरे मामले को एक दो समुदायों के बीच का बना दिया गया।
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
नहीं, ऐसा कोई
ये तो हमारे बहुत जो भी जो लोग इधर आए हैं, हमारा आपस में बहुत भाईचारा है। अभी आज दिन तक कभी बात ही नहीं हुई है, आधे फिफ्टी फिफ्टी है इधर, ऐसी बात नहीं है कोई।
आपने क्या नाम बताया अपना?
मेरा नाम जवाहर शर्मा है।
जवाहर शर्मा। आप कहाँ से हैं?
हाँ जी, मैं देवली से हूँ, इधर से लोकल है, इधर से हूँ।
ओके, आप
मैं एक्स वार्ड मेंबर था, दो नंबर वार्ड नंबर दो का, देवल का, देवल पंचायत का।
तो आपका
पता चला कि आपस में उनकी कोई लेन देन का मसला था, लेकिन लेन देन के मसले के बाद बाद में ये है कि जो लड़का मारा गया है वो निर्दोष है, वो बेचारा बचाने के चक्कर में दोनों को उसकी दुकान के आगे लड़ाई हो रही थी। कोई भी यही होता है कि उसने बोला कि छोड़ दो, मुझे छोड़ो, एक बार छोड़ो, छुड़ा दिया उन्होंने, दोनों खत्म कहानी का, फिर दोबारा उसके वो वो छुड़ाने के चक्कर में बेचारा मारा गया। जो लेकिन जिसकी लड़ाई है वो कॉलेज में पढ़ता था, उसका जो दूसरा लड़का है वो भी कॉलेज में पढ़ता था। अब जो दूसरा लड़का है वो वो अपने जीजा को लेके आया, जो ये हनी है, ये अपने जीजा को लेके आया कि मेरे साथ उसकी बात है। अब वो जो मर गया वो भी बेचारा उसको सपोर्ट में आया कि दोनों के पैचअप करवा देते हैं, वो पैचअप के चक्कर में दोनों का वो, वो बेचारा उसको मुठभेड़ में बेचारा मर गया। ये ये बहुत ही बुरी, हमें इस चीज़ का बहुत दुख है कि एक मतलब अभी जो बेचारे आए, मैंने देखा होगा शायद, लेकिन अभी ऐसी तो कोई बात ही नहीं है कि हाँ जी इसको क्रिमिनलाइज किया जाए, वो कर दिया वो कर दिया। लेकिन कुछ तो लोग करेंगे, जो नहीं जानेंगे वो तो यही करेंगे। अब ऐसे ही होते हैं ना।
जी, आपका नाम?
रुखसाना।
सना जी, बताएं कि ये पूरा मामला था क्या और कहाँ से शुरू हुआ ये फसाद?
सर एक्चुअली जिसकी डेथ हुई है वो मेरा भाई है, और जिनका झगड़ा था आबिद और वो उस लड़के का नाम है अभिषेक, वो मेरे कॉलेज मेट्स हैं। तो उनकी ऑलरेडी I think दोस्ती थी बहुत अच्छी, बाद में किस बात पर लड़ाई हुई हम नहीं जानते। लेकिन उसके बाद जब कल हमें फ़ोन आया हमारे ब्रदर का कि उन्होंने उसको पहले कहने लगे चाकू मारी, we don't know, हमें नहीं पता पुलिस ने क्या सीज़ किया है, क्या वेपन है, कि उसको चाकू मार दिया। हम फुटेज देखने के बाद हमें पता चलता है कि अभिषेक और उसका वो जीजा हनी और एक लड़का और था, तीन फुटेज में है। आ, उन्होंने वो कहते हैं हमने, उन्होंने पुलिस स्टेशन में जाके कहा कि हमने बाई चांस बाई चांस उसको लग गया। फुटेज में सामने दिखता है उन्होंने जानबूझ के उसके पेट में मुक्का मारा है जिससे उसकी जान गई है।
हम्म
हमारा भाई तड़पते हुए मरा, हमें इंसाफ चाहिए। हम नहीं जानते कुछ भी, हमें हमारा भाई चाहिए। वो
आपसे जानना चाहूँगा कि ये आप बोल रहे हैं कॉलेज मेट हो आप लोग, फसाद कहाँ से शुरू हुआ, विवाद कहाँ से शुरू हुआ?
जी। विवाद कुछ नहीं सर, सर वो कॉलेज में एक साथ थे, बहुत अच्छी दोस्ती थी उनकी। आ, कुछ दो तीन महीनों से उनका कुछ आपस में लेन देन का शायद झगड़ा चल रहा था। तो आबिद कुछ दिनों से गायब था और अभिषेक भी। अभिषेक का घर तो यहीं पास ही है महानपुर में, तो वो यहीं था और आबिद अपने घर डोडा वापस चला गया था। अभी कुछ दिनों पहले ही वो आया हुआ था, शायद एडमिशन का कुछ चक्कर था एग्जाम का, तो उनको मौका मिल गया और उनको पता था कि इस एरिया के अलावा वो हमें कहीं नहीं मिलेगा और इसमें कोई कम्युनल रूप नहीं दिया जा रहा, इसको गलत नहीं कहना चाहिए किसी को। हमारे हिंदू भाई हमारे साथ थे और उन्होंने हमें बहुत सपोर्ट किया। हम किसी को कुछ गलत नहीं कहते, हमें सिर्फ हमारे भाई के लिए इंसाफ चाहिए।
जिन लोगों ने आपके भाई पे हमला किया है, क्या उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया है किया है अभी तक?
जी हाँ, हमारी पुलिस से बात हुई, उन्होंने कहा कि हाँ दो कल हो गए थे अरेस्ट और आज तीसरा भी हो गया। और हम नहीं चाहते इस पे कोई सियासत हो, कोई कम्युनल रूप नहीं दिया जा रहा। हिंदू हमारा साथ दे रहे थे ना, कोई हिंदू मुस्लिम का कोई चक्कर है यहाँ पे। हमारे साथ हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, कोई कम्युनल रूप नहीं है। लड़ाई लगाने की कोई जरूरत नहीं है हमें। हम सिर्फ अपने भाई के लिए इंसाफ चाहते हैं। जो उसको जानते थे, हिंदू भी मुसलमान भी सब उसके साथ हैं।
यहाँ के स्थानीय लोग जिनका साफ तौर पर कहना है कि ये पूरा मामला जो था पैसों के लेन देन का था या किसी और वजह के हो सकता है, पुलिस अभी इसकी छानबीन कर रही है, लेकिन ये मामला किसी तरह भी से भी सांप्रदायिक नहीं है। दोनों धर्मों के बीच, दोनों समुदायों के बीच यहाँ पर आपसी प्यार वो जो पहले की तरह था वैसे ही बरकरार है।
प्यार हमारा वैसा ही है,
बिलावर से सरबजीत सिंह, JK Media के लिए।
कुछ नहीं हो सकता।
तो मेरे साथ भी बोला हफ्ते तक नहीं होगा।
जहाँ तक इस केस का ताल्लुक है, इसमें आपको आप लोग जानते हैं कि इसमें इन्वेस्टिगेशन इस केस की बहुत अच्छी तरह से हो रही है। अभी तक तीन लोग इसमें गिरफ्तार हो चुके हैं और भी जो सामने आएगा वो उनको भी हम गिरफ्तार करते जाएंगे। इस कार का इसमें इस्तेमाल हुआ है, वो कार भी हमने अभी तक सीज की हुई है और इसकी इन्वेस्टिगेशन जो I am satisfied with the investigation, investigation बहुत अच्छे तरीके से चल रही है। कुछ जो शरपसंद इस मसले को कुछ और रंग देना चाहते हैं, उन लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि ऐसे अगर किसी ने इस मसले को कुछ और रंग देने की कोशिश की, उनके खिलाफ भी हमें कार्रवाई करनी पड़ेगी। और मैं लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि क्राइम को आप क्राइम के ही नज़रिए से देखें। इसमें जो तफ्तीश हुई है उसको डिटेल में देखें कि ये तफ्तीश सही हो रही है कि नहीं। तो बिल्कुल मेरे हिसाब से सही हो रही है तफ्तीश, और इसको मिसक्रिएंट्स की र्यूमर्स को बिलीव करते हुए उसको दूसरे एंगल से ना देखें।
सर अभी अभी आप बिलावर आए हैं सर, तो यहाँ पे अभी सिचुएशन क्या है सर, ग्राउंड सिचुएशन क्या है?
सिचुएशन जहाँ तक यहाँ की सिचुएशन का है, लोगों को कुछ डाउट्स थे अपने दिल में। हमने बहुत सारे लोगों से यहाँ पे बात की है और कुछ कुछ डाउट क्लियर हो गए हैं। कुछ डाउट जो है उनके इन्वेस्टिगेशन जैसे जैसे आगे चलेगी वो क्लियर हो जाएंगे। ओवरऑल मैंने देखा लोगों को इन्वेस्टिगेशन से वो मुतमईन है, वो सेटिस्फाइड है इन्वेस्टिगेशन से, एंड they want कि justice needs to be delivered. और हमारी कोशिश भी यही रहेगी कि जस्टिस हो इसमें।
सर प्राइम वैसे इन्वेस्टिगेशन में अभी तक क्या मामला है सर, क्या किस कारणों से ये पूरा मामला सर हुआ है?
अभी तक जो क्राइम का मोटिव है इसमें पूरा क्लियर क्लैरिफाई नहीं हुआ है, इसमें थोड़ा टाइम हमें लगेगा। बट जहाँ तक अभी तक की बात है, पर्सनल राइवलरी सामने आ रही है जो विक्टिम है उसकी और जो अक्यूज्ड है उनकी पर्सनल राइवलरी की वजह से चलते ही ये हुआ है।
ठीक है, ठीक है,
Thank you, thank you sir.
Kathua को ना जाने किसकी मनहूस नज़र लग गई है। हर विवाद को यहाँ पर कानून रंग देने की कोशिश की जाती है, प्रयास किया जाता है उन ताकतों द्वारा। ऐसा ही मामला एक बिलावर में हुआ है, जहाँ पर कॉलेज के छात्रों द्वारा हुआ विवाद एक कानून रंग देने की कोशिश की जा रही है। इसको हम इस वक्त हैं बिलावर में, जहाँ पे हम ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखा रहे हैं, जहाँ से हम लोगों से बात की है, यहाँ के लोगों से, जिनका कहना था कि ये पूरा विवाद कुछ पैसों के लेन देन से था, ना कि दो समुदायों के बीच। हालांकि कुछ लोगों ने, अमन के दुश्मनों ने यहाँ पर आके पथराव जरूर किया है। ये मैं आपको एक घर की तस्वीरें दिखा रहा हूँ, ये बिलावर की तस्वीरें हैं। यहाँ पर कुछ पथराव जरूर किया है, इस घर को उन्होंने नुकसान पहुंचा है, क्षति पहुंचाई है। बताया जा रहा है कि ये घर उन आरोपियों में से एक का है जिन्होंने कल जो है स्टैबिंग की घटना को अंजाम दिया है, जिन्होंने एक हत्या की है। अब इस पूरे मामले को कहीं ना कहीं एक कानूनी रंग देने की प्रयास किया जा रहा था, लेकिन यहाँ के लोगों ने अपनी परिचय देते हुए उन्होंने बताया है कि ऐसा कुछ नहीं है, दोनों समुदायों के लोग भी आपस में बड़े प्यार सद्भाव से बड़ी देर से रह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों समुदायों ने मिलकर यहाँ पर एक खुशहाली भरी जिंदगी जो जी है। लेकिन अब कहीं ना कहीं कुछ बाहरी ताकतों ने यहाँ पर एक इस पूरे मामले को कामलो रंग देने के देने का प्रयास किया था, लेकिन ऐसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। हमने आपको यहाँ से लोगों से रूबरू करवाया था, उन लोगों का कहना है कि ये एक कॉलेज के कुछ स्टूडेंट्स थे जो आपस में झगड़े थे, जिसके बाद ये पूरा विवाद हुआ था। इस विवाद के बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं तनाव उभरा था, लेकिन ये तनाव अभी पूरी तरह से शांत है। हालांकि कुछ देर पहले ही यहाँ पर एस एस पी कठुआ खुद मौके पर यहाँ पहुंचे थे। उन्होंने हमसे बात करते हुए बताया है कि अभी यहाँ पर स्थिति जो है पूरी तरह से शांत है। जो ये घटना हुई है उन सभी आरोपियों को पुलिस ने दर पकड़कर उनको गिरफ्तार कर लिया है। अब पुलिस जल्द से जल्द उस सी सी टी वी फुटेज को जो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ था उसको हाथ में लेने का प्रयास कर रही है, जिसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि अभी यहाँ पर माहौल जो है पूरी तरह से शांत है। उन बिलावर से सरबजीत सिंह, JK Media के लिए।